चलिए स्टार्ट करती हैं अपनी नई एक्सरसाइज। उसमें कह रहा है replace A B C by suitable numerals. हमें ये ए बी और सी जो हैं अल्फ़ाबेट्स उनको न्यूमरल्स में चेंज करना है, मतलब उनकी जगह अल्फ़ाबेट्स की जगह नंबर्स लाने, इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो कैसे करेंगे वो देखते हैं। अगर आपने इससे पहले के क्वेश्चंस अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसको ज़रूर देख लें। उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, या आप मेरी site W W W dot e learn maths dot in पे जाएं, क्लास क्लिक करें, बुक क्लिक करें और ड्रॉप डाउन के थ्रू किसी भी चैप्टर की एक्सरसाइज का प्लेलिस्ट देख सकते हैं। अब देखिए कैसे करेंगे। अब हम किसी नंबर, किसी अल्फ़ाबेट में सेवन ऐड करेंगे तो हमारा थ्री आ रहा है। तो देखिए, और हमें यहाँ पे देखिए ऐड करना है, तो सेवन में क्या ऐड करूँ कि प्लस करके थ्री आ जाए। तो देखिए अगर देखेंगे सेवन के बाद एट आता है, नाइन आता है, टेन आता है। ऐसा नंबर ढूंढना है जिसकी यूनिट डिजिट थ्री हो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम वो थ्री लिखते थे। अब देखिए कैसे पता चलेगा। अगर मैं ट्वेंटी फाइव में सिक्स ऐड करूँगी, राइट, तो यहाँ पे वन आएगा और वन कैरी हो जाएगा और ये थ्री आएगा। तो देखिए इलेवन का यूनिट डिजिट वन था तो वन आया। तो उसी तरीके से सेवन में क्या ऐड करूं कि उसकी यूनिट डिजिट थ्री आ जाए। नेक्स्ट कौन सा नंबर आएगा टेन के बाद? इलेवन आएगा, ट्वेल्व आएगा, इसकी भी यूनिट डिजिट अभी तक किसी की भी यूनिट डिजिट थ्री नहीं आया है, तो फिर थर्टीन है। अब थर्टीन में यूनिट डिजिट थ्री है तो सेवन में कितना ऐड करूं कि थर्टीन आ जाए? One two three four five six, six add करेंगे तो एक ही जगह क्या लिख देंगे हम, सिक्स लिख देंगे। तो यहाँ पे मैं इसको दोबारा से लिख रही हूँ, फाइव एट सेवन ऐड करना है और यहाँ पर थ्री है। अब ए जहाँ था वहाँ हमें पता चल गया कि हमने सेवन में सिक्स ऐड किया कि हमारा थर्टीन आ गया, तो यहाँ पे मैं सिक्स लिख रही हूँ। फिर से बता रही हूँ, सेवन में कुछ ऐसा ऐड करना है जिसकी यूनिट डिजिट थ्री आए। तो सेवन के बाद काउंटिंग स्टार्ट करी तो थर्टीन ऐसा नंबर है जिसकी यूनिट डिजिट थ्री है, राइट। तो सेवन में हमने सिक्स ऐड किया तो हमारा थर्टीन आ गया। तो सेवन में सिक्स ऐड किया तो हमारा थर्टीन आ गया और कैरी वन आ गया, राइट। अब देखिए, अब इन तीनों को ऐड कर देंगे तो हमारी ये दोनों यूनिट डिजिट, ये तो हमारी ये दोनों डिजिट्स आ जाएंगी। तो देखिए one plus five is six, six plus eight is fourteen, fourteen होता है। तो अब देखिए बी की जगह क्या है, फोर है, और सी की जगह क्या है, वन है। तो हमें पता चल गया, यहाँ पे लिख रही हूँ ए की वैल्यू आई हमारी सिक्स, B की वैल्यू आई फोर और सी की value I one is the answer. ये था सिंपल एक तरीका इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, राइट। अब चलिए इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब इस क्वेश्चन में देखिए हमें फिर से ए बी सी की वैल्यू निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे? इस क्वेश्चन को मैं दोबारा लिख रही हूँ और अल्फ़ाबेट्स नहीं लिख रही हूँ, अल्फ़ाबेट्स का स्पेस छोड़ रही हूँ, राइट। तो प्लस थ्री सिक्स नाइन ए और ये आ गया एट वन सेवन थ्री। अब देखिए सिक्स में कितना ऐड करूं कि उसकी यूनिट डिजिट थ्री आ जाए, तो हमें पता है अगर हम सिक्स में सेवन ऐड करेंगे तो हमारा कितना आता है, थर्टीन आता है, जिसकी यूनिट डिजिट थ्री है, राइट। तो हमने यहाँ पर सेवन लिख दिया, ए की जगह सेवन लिख दिया। अब थर्टीन आया है तो हमारा वन कैरी हो गया, राइट। अब कितना आ गया, देखिए यहाँ सेवन लाना है तो नाइन प्लस वन टेन हो गया। अब टेन में, अब फिर से देखिए टेन में कितना ऐड करूं कि यूनिट डिजिट सेवन आ जाए, तो टेन के बाद सेवन कब आता है, सेवनटीन में आता है यूनिट डिजिट सेवन, तो टेन में हम क्या ऐड करेंगे, सेवन ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, सेवन लिख दिया, राइट। अब देखिए कितना हो गया, nine plus one is ten, ten plus seven is seventeen, carry one, तो यहाँ पे हमारा कैरी वन आ गया। अब देखिए six plus one is seven, अब सेवन की में क्या ऐड, सेवन में क्या ऐड करूं कि यूनिट डिजिट वन आ जाए, तो देखिए सेवन में कितना ऐड करें कि यूनिट डिजिट वन आ जाए, राइट। तो सेवन के बाद इलेवन ही वो नंबर आता है, तो सेवन में हम फोर ऐड कर देंगे कि यूनिट डिजिट वन आ जाएगी। तो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, फोर लिख दिया। अब आप इन सबको ऐड करके भी देखेंगे तो यही आना चाहिए। देखिए six plus seven is thirteen, carry one, nine plus one is ten, ten plus seven is seventeen, carry one, six plus four is ten, plus one is eleven, carry one, eight, right. तो हमें पता चल गया ए की वैल्यू कितनी आ गई। देखिए ए यहाँ था सिक्स के नीचे, तो सिक्स के नीचे हमने क्या वैल्यू रखी थी, सेवन, तो सेवन आ गया। बी की वैल्यू कितनी आ गई, बी की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन के ऊपर बी था तो बी की वैल्यू भी सेवन आ गई। इसी तरीके से सी की वैल्यू देख लेते हैं। देखिए सी यहाँ था, सी की वैल्यू की जगह हमने क्या रखा है, फोर, तो हमें ए बी और सी की वैल्यू पता चल गई। तो this is our answer. Let's do next question now.